पूर्फ ट्रिकेटर और कॉंग्रस नेता नवजोद सिंग सिध्धू की पतनी नवजोद कॉर सिध्धू ने कैंसर को हरा दिया है वो साथ पहीने से कैंसर से जंगलर रही थी अब उनकी कैंसर की रिपोर्ट निगेटिव आई है इसके बाद उन्होंने ये जानकारी सोशल मीडिया प्लाटफर्म एक्स पर एक भावक पोस्ट करके दी दरसल नवजोद कॉर सिध्धू को लेफ्ट प्रेस में स्टेज 2 कारसिनोमा कैंसर हो गया था नवजोद कॉर सिध्धू ने अपने पोस्ट में लिखा मैं बहुत खुश हूँ कि मेरी PET स्कैन के अनुसार मुझे कैंसर मुक्त खोशित कर दिया गया है इससे मेरे पूरे शरीर का अंगदान संभव हो गया है मैं सौभा की शाली महसूस कर रही हूँ कि मैं अपने बालों को दान कर से आई ये लकड़ी बचाने के लिए बिचली वाले शवदाग रहे के लिए हां कहें कुरोना में लोगों की शवों को नकारते देखा है नवजोद कौर के पती नवजोद सिंग सिद्धू ने कैंसर सिग्रसित होने पर पत्नी का पूरी तरह से साथ दिया नवजोद सिंग सिद्धू ने अगस्त महीने में पत्नी की हेल्थ अपडेट को साजह करते हुए एक फोटो साजह की थी इसमें सिद्धू अपने हातों सी पत्नी नवजोद कौर को खाना खिला रहे थे तब नवजोद सिंग सिद्धू न लेखा था कि घाओ तो भर गए लेकिन इस कठन परीक्षा के मांच से घाओ अभी भी बने रहेंगे। तब उन्होंने बताया कि नवजोद कौर पर पाचवा कीमो चल रहा है। इसके बाद सिद्धू अपने परिवार के साथ मनाली चले ग नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुमिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देख 24